आप सब का स्वागत है वीडियो सेरीज मुंडारी व्याकरन भाग दो वक्य निर्मान में आप सभी हिंदी या अंग्रेजी ग्रामर से परिशित जो जरूर ही होंगे इसलिए इस वीडियो पर मैं उन दो भाषाओं कर ग्रामर पर अधिक चर्चा नहीं करूँगा इन दो भाषाओं के ग्रामर से तुलना कर मुंडारी ग्रामर समझाना ज़्यादा इसलिए इसलिए सिंप्लिफाइड तरीके से एक्स्प्लेइन करता रहूंगा अंग्रेजी और हिंदी दोनों में किसी भी वाक्या के दो भाग होते हैं सब्जेक्ट यानि उद्देश्य और प्रेडिकेट यानि विधे सब्जेक्ट वा है जिसके बारे में वाक्या कहा जाता है और प्रेडिकेट वा है जो उस बात को डिफाइन करती है यानि सब्जेक्ट को डिफाइन करती है यह दोनु भाग एक कोपुला यानि योजक से जुड़े होते हैं अंग्रेजी में या is, are, have इत्यादी हैं जिनका टेंस के भी हिसाब से अलगरा ग्रूप भी होता है हिंदी में या हैं और है से दर्शाया जाता है मुण्डारी में सभी वाक्य योजकों अलप्रत्य यानि कोपुला एंड साफिक्स की मदद से ही बन सकते हैं मुखेता मुण्डारी में तीन प्रकार की योजक है पहला ग्रूप है तर्ट्व सुचक ये योजक व्यक्ति अचल या चल यानि जीवित या अजीवित दोनों के लिए प्रयोग किया जाता है इनमें दो उप प्रकार होते हैं पहला है तन केवल संग्या और सार्वनामिक वाक्यों के लिए और आ अक्रिया और विशेशन वाले वाक्यों के लिए तन का मूल भाव इंगलिश के आर्टिकल D की तरह है और यह एक जीवीत वर्थ के लिए ही प्रयोग में लाया जते है आ का मूल भाव इंगलिश के आर्टिकल A की तरह है यह सम्थिंग यह सम्वन का संकेत सुचक है हम आगे बढ़े हैं उससे पहले मुंडारी सर्वनामों की जानकारी ले ले सभी मुंडारी सर्वनाम वर्तमान व्यक्तिवाचक सर्वनाम होते हैं और यह प्रत्य की भूमी का ही निवाते हैं उत्तम पुरुष में, इंग, मैं, लिंग, मैं और व, लंग, मैं और तुम, ले, हम पर तुम नहीं, बू, हम सब मध्यम पुरुष में, मैं, तुम, बेन, तुम दोनों या आप दोनों मुलता या शादिश्वदा जोड़ों के लिए ही प्रयोग में आता है पे, आप सब, अन्य पुरुष में, इ, या ए, व, किंग, वे दोनों, को, वे सब अताब पहले प्रकायर के वाक्यों के उधारान है मैं मुन्डा हूँ होडो तानिंग होडो शब्द मुन्डा भाषा में मनुष्य जाती, मुन्डाओं की अपनी जन जाती और मुन्डा भाषा सभी कले प्रयोग की जाती है स्क्रीन पर दिखे वाक्य कर शाब्दी का नुवाद करने के लिए होडो तानिंग मुन्डा निष्चे ही है मैं यह चिपटबर भाषा की खार्शात है यहाँ सर्वनाम बदल कर वाक्य के पुरुष और वचन दोनों बदल सकते हैं अन्याव दारान है होडो तान लिंग हम दोनों पर सुनने वाला नहीं मुन्डा है होडो तान बुरू हम सभी मुन्डा है होडो तानी यहाँ इसकी जनकारी इमेल नहीं होती है यानि होडो तानी वा मुन्डा है होडो तान को वे सब मुन्डा है होडो तान में तुम मुन्डा हो यह शाधरन रूप से ऐसा प्रतित होता है कि तान का अर्थ हिंदी है अथवा English is are कि जैसा है पर तन यहां जता रहा है कि subject यानि उद्देश है निश्चे ही यानि निश्चित तत्व एक जीविद बुद्धी वाला प्राणी है पर हम यहां भी देख सकते हैं कि वाक्य यहां पेड है कानुवाद दारु तन हो जाता है यहाँ पर तन दारू यानि पेड़ की निश्चित्ता को दर्शार है यहाँ वाक्य बुलने वाला एक खास पेड़ को इंगीत कर रहा है इसलिए यहाँ तन का फंक्षन इंग्लिश द की तरह है यानि दर्ट्री तन के बाद लगा आ निश्चित तत्व का सुचक है पेड़ व्याकरनिया रूप से अचल तत्व है इसलिए इसके लिए सर्वनाम का प्रयोग नहीं हो सकता इसलिए दारू तन आ तत्व सुचक का दूसरे प्रकार है आ यह सिर्फ उन वाक्यों में ही प्रयोग होता है जहां क्रिया का बोधो यह किसी विशेशन का उदारान के लिए स्याना का अर्थ है बुद्धी अतसिक्षित बुद्धिमान या बुद्धिपूर्ण इंसान के लिए जो शब्द है वह है स्यानान मुंडारी में भाव, इच्छा, अनुभूती, इत्यादी शब्दों के लिए कारेक्षन सफिक्स यानी संसोधक प्रत्याई लगाना जरूरी होता है यह है गे मूल मुंडा में गी नागुरी मुंडा में परन्तु ए और इ इतना लगू है कि अक्सर दोनों का उच्छारन मान लिया जाता है अता वाक्य है स्यानान गी याई निश्चित ही मैं सिक्षित हूँ आपके स्क्रीन पर जो धारन है शब्दों के अनुशारान वादित अप सोचेंगे कि यहाँ आ का उचारन आ कैसे हुआ अक्सर यही कन्फूजन का पॉइंट होता है नासुखियों के लिए आ योजक के साथ प्रेडिकेट यानि विधे का संपर्क हमेशा जरूरी है अता आ अक अप्लेसिंग प्रेडिकेट के बाद होता है पर सर्वनाम के एक्सेंट के कारण आ अकारुद खत्म हो जाता है और या आ यानि निर्धारत स्वर आ बन जाता है पहले के उदारान की तरह ही आगे भी सर्वनाम बदल कर वाक्य के वचन और पुरुष को बदले जा सकते हैं सेरांगिया लंग बाकी दिये वाक्य भी ऐसे ही बनाये जा सकते हैं यहां आपको दो बातों में कन्फ्यूजन होगा पहला मुंडारी योजक पुरुष अथ्वा वचन अथ्वा संख्या का संख्या का संख्या नहीं देते हैं कोई भी प्रत्य अलग से नहीं जोड़ी जाती है जो संख्या बता सके संख्या का ग्यान सरुनाम से ही होता है इसलिए अनुवात करतस में आपको सरुनाम की संख्या देखनी होगी दूसरा यहां वाक्य सनगी आईं बुद्धिमान मैं या सनगी आई बुद्धिमान व हुआ मैं नहीं बटा हुआ है यहां विध्य यानि सब्जिक्ट का भाग है इसलिए भाग इस तरह है सड़ांगिय इंग यह विभाजन सर्वनामों के अलग प्रजाती प्रभावी सर्वनाम से अलग है प्रभावी सर्वनाम भारवाग स्वर्व से बनते हैं इसलिए वे हैं आईं, मैं ही, निश्चे ही मैं, आम, तुम ही, निश्चे ही तुम, आपे, आप ही, इत्यादी इनका प्रयोक कब होता है इस पर दूसरे अध्याय में जरुरत नुसार चर्चा करेंगे बाहर वाहक स्वर के कारण ही, इसे दीर का से लिख दिया जाता है, लेकिन वह गलत हो जाता है उदारन के लिए अंतर आप देखें आम, आम, आले, आले, आपे, आपे वाक के निर्बान पर दुबार आते हैं आ, जब विजरेशन से जोड़ा गया है, तो यह आ की तरह उचारत हुआ है और विधे, यानि जो शब्द है, सेनान, और उद्देश इंग के बीच में आया है जब विधे क्रिया हो, तब भी या विधे से जुड़कर उसके बीच में ही आता है उद्दाहरन, साभीप्राय वर्तमान काल, यानि इंटेंशनल प्रेजन्टेंस में खानी की क्रिया होती है जोमतन जोमतन एक प्रेडिकेटिव रूट है, यानि धातु विधे इसका अर्थ होता है अभी इसी क्षण खाना खाते रहना तो वाक्या बनेगा जोमतन एक, मैं अभी खा रहा हूँ इसे डारेक्ट सिधा सिधा अनुवाद करने से खा रहा अभी हूँ मैं जोमतन, खा रहा अभी आ, हूँ, इंग, मैं जोमतन, तुम अभी खा रहे हो जोमतन ए, वह अभी खा रहा है पर जब विध्ये में दूसरा कर्म भी हो यानि अब्जेक्ट भी हो तो वर्तमान वेक्तिवाजक सरुनाम उस दूसरे सब्द से जूड़ जाता है और वाक्य में आ का स्थान अंतिम हो जाता है उदाहरन के लिए चावल का मुंडारी शब्द है मांडी तब वाक्य बनता है मांडीं जामतना मैं चावल खा रहा हूँ सिधा सिधा अनुवाद करने पर मांडी चावल इं मैं जामतन खा रहा हूँ मांडीं जामतना मांडीं जामतना तुम चावल खा रहे हो मांडिये जमतना वह चावल खा रहा है यहां आखरे उधारन में मांडिये जमतनाएं भी होता है इस अंतरबर चर्चा बाद में करेंगे अब चर्चा करते हैं कि यहां तन और आ अम में क्या अंतर है इनकी शमता क्या है तन दो मुल धातु से बना है जो है ता और ने ता का मुल अर्थ है स्थेर होना ठोस होना या तात्विक होना यानि फिजिकल रियालिटी इसलिए तन का अर्थ होता है ठोस होता हुआ यानि वर्तमान में ठोस होना तात्विक होना आ अ का अर्थ काफी बड़ा है या वही वही वस्तु वही भाव किसी चीज को इंगित करती हुई चीजों को बतानी के लिए ही होता है जो बुद्धी की सीमा से बाहर अमारे भाषा में आती है यानि संपूर्ण रुप से तात्रिक हो जाती है बुद्धी के विचार को प्रक कर देती है जैसे थौट का स्पीज यानि लैंग्वेज में आ जाना इसी कारण से अगर यहाँ वाक्य इस तरह बनाए जोमतन तनी तो यहां गलत हो जाएगा यहां अर्थ जोमतन खा रहा तन हो जाना इं मैं मैं खा रहा हो जाता हूं यही कारण है कि जोबी की होडो तनी म मैं मुंडा हूँ अनुवाद होता है, इसका असली एर्थ है, मैं निष्चित होता हुआ मुंडा हूँ , यनि मैं निष्चे ही ताथीकुरूप में ही मुंडा हूँ English में एर्थ है, यहां आर्थ हो जाता है। जमतन खा रहा तन हो जाना आ प्रकट होना इंग मैं यानि मैं खा रहा होता हुआ हो रहा हुआ ऐसे वाक्यों को कोई लोजिक नहीं है अगर तन हटा के आ लगा दिया जा है तो होड़ो आइंग हो जाएगा यानि मुंडा प्रकट होना मैं यहां पर तब यह होडो के स्थेवता को ना बता कर उसके भाव को बता रही है जैसे कि मैंने पहले भी बताया होडो शब्द मुंडारी जाती मनुष्य और मनुष्य भासा यानि हमारी मुंडा भासा के लिए भी यूज होता है तो होडवाइंग का मतलब हो जाएगा मैं मुंदारी कहना जानता हूँ यह आ की शम्ता विधे होड़ो को क्रिया बना रही है यानि उसको साकार कर रही है और भाशा के रूप में प्रकट कर रही है दूसरा योजक है आकन या उन वाकियों के लिए प्रयोग होता है जहां किसी वेबसाइट, किसी कार्य या पद्वी का जिकर हो उदारन के लिए अगर आप किसी के बारे में बताना चाहते हैं कि वह क्या है डॉक्टर है, टीचर है, स्टूडेंट है तो आप इस आकन प्रत्या का प्रयोग करेंगे वहाँ पर तन या आ का प्रयोग करने से वाक्या में दूसरे बदलाव आएंगे जिसके बारे मैं अभी थोड़े देर में बताऊंगा पहले उदारन देखें मुंडा करना है वह मुंडा हुआ है यानि वह मुंडा गाओं का मुख्या पद्वी पर विराजमान है यह अकर्म क्रिया प्रत्या है जो निरंतरता काल का सुचक होती है इस अंतर को समझानी के लिए हमें क्विज करें तो बैतर से हम इसे समझ सकते हैं वह क्या है अर्थात वह किस जाती का है होडो तानी वा मुंडा है वा कैसा है यानि उसका हाल कैसा है बुगिन गिया है वा सिहात मंद है वा क्या है यानि उसकी पद्वी क्या है मुंडा करना है वा मुख्या है वा निश्चित रूप से कौन है मुंडा तानी वही मुख्या है He is the Munda अब तक बताए सब प्रकारों के अलावा एक तीसरा प्रकार भी होता है जो योजक प्रत्य है से नहीं बनता है आप गौर करेंगे तो पाएंगे कि अब तक बताए वाक्य निर्मान में उपस्थिती यान उपस्थिती का जिक्र नहीं हुआ है उदाहरन के लिए आप इस वाक्य को पहले बताए रूल से कैसे लिखेंगे परमेश्वर है, there is a God मुनाओं का सबसे परम इश्वर होता है सिंग बोंगा यानि महांतम आत्मा परम इश्वर अगर हम पहले के रूल से सेंटेंस को बनाएं तो परमेश्वर है को अगर हम बनाते हैं सिंग बोंगा तनी तो अनुवाध हो जाएगा परमेश्वर निश्चे ही यह यानि यह निश्चे ही परमेश्वर है यहाँ वाक्य ऐसा भाव दे रहा है कि कहने वाला इश्वर को परसनली जानता है और देख भी रहा है सिंग्भोंगा तनाय भी गलत हो जाएगा क्योंकि यह हो जाएगा वह परमेशर हो रहा है सिंग्भोंगाय का मतलब हो जाएगा वह परमेशर हो जाएगा यह सारे उदारन इश निंदा यानि ब्लास्फेमी जैसे प्रतीत होता है और लोजिकल नहीं है या there is a god के भाव को नहीं जता रहा है क्योंकि इस sentence में या भाव इंसान के विचार से जुड़े हुआ है यानि उसके विश्वास से मनुछे विश्वास कर रहा है कि there is a god तो इसको हम कैसे कहेंगे यहाँ पर मुंडारी अस्तित्व उपस्तिती या अनुपस्तिती के लिए दो सब्दों का प्रयोग करता है यह है मेन और बांग इन सब्दों का क्रिया रूप है मेना और बांगा बांगा का कर्म वाच्चे सब्द होता है बानो यानी मेना अस्तित्व है बानो अस्तित्व नहीं है इसलिए पहले के उदारान का फॉर्मेशन होगा सिंग्बोंगा मेनाया परमेश्वर अस्तित्व वह प्रकाट होना सिंग्बोंगा मेनाया यानी परमेश्वर है There is a God मेना और बांग के सर्वनामी स्वरूप का टेबल इस प्रकार है मेनाया, मैं हूँ, बांगाया, मैं नहीं हूँ यहाँ पर इंग और आ, मेना के आ के साथ स्लाइड होकर यह शाउंड को दिखाता है मेनाया, बांगाया, मेनाया, तुम हो, बांग मैं, तुम नहीं हो मेनाया, वा है, बांगाया, वा नहीं है मेना है, बन ओवा नहीं है ध्यान दें कि अवरोदित स्वार एक ही जगा हो सकता है वह मेना में ही होता है मेना का या भावनात्मा प्रयोग यानि परमिश्वर पर विश्वास के अलावा तर्तिक प्रयोग भी है उदाहरन के लिए इस वाक्य में वह भागी चे में है बाक्री रे मेना या वह पहार पर है बुरू रे मेना या पजेशन यानि अधिकार सुचक वाक्य में भी मेना का यूज होता है मेरे पास भेर बाक्रीयों है आया मिन्डी मेरें को मेना कोई या मेना ड्रोप कर भी स्थान को इंगीत किया जा सकता है जैसे बाक्री रे या वा बगी चे में कहीं होगी या निश्चय भाव की कमी होती है मैंना निश्चयता को बताती है बक्डी रे या बक्डी रे या बूरू रे या वो पहाल पर कहीं होगा यहां रे और लगूई में स्लाइडिंग होता है तो सेंटेंस बन जाता है बक्डिरिया और बुरुरिया या उचारन भी मान्ने होता है